Hello viewers, welcome back. इस लेक्चर में हम लोग कंप्लीट करने जा रहे हैं veterinary anesthesiology का सेकेंड पार्ट। हमने अभी तक हेड रीजन के नौ ब्लॉक पढ़ लिया था, अ, जो कि पार्ट फर्स्ट तक था। पार्ट सेकंड में हम आगे देख रहे हैं कि नौ blocks of lumbosacral region. Lumbosacral region में सबसे नंबर वन पे जो है वो है paravertebral nerve block. Paravertebral nerve block में करते क्यों हैं, तो जो लेटरल एब्डोमिनल वॉल है, है ना, ये वर्टिब्रल कॉलम है, जो लेटरल एब्डोमिनल वॉल है, इसको नंब करने के लिए या to anaesthetise the lateral abdominal wall, इसके लिए हम इसे यूज़ करते हैं। ये दो टाइप का है, एक है प्रॉक्सिमल और एक है डिस्टल। जो प्रॉक्सिमल है इसमें याद रखना है कि ये टी थर्टीन, एल वन और एल टू के बीच में, मतलब इनमें करते हैं, ठीक है। और करना क्या है तो ten M L of, uh, local anaesthesia use करना है। जो डिस्टल पैरावर्टिब्रल है उसमें भी पोजीशन सेम है, T thirteen, L one, L two, बस डिफरेंस क्या है कि इसमें twenty M L local anaesthetics use किया जाता है। उसमें लिडोकेन या लिग्नोकेन मोस्ट कॉमनली यूज्ड है। मतलब हमें याद रखना है कि इसमें जो ओनली डिफरेंस है इज द डोज, साइट का डिफरेंस नहीं होता है। कोई भी प्रॉक्सिमल पैरावर्टिब्रल की बात करें या डिस्टल पैरावर्टिब्रल की बात करें। अ, क्यों करेंगे, what are the indications for that? तो इंडिकेशंस में आपको याद रखना है कि अगर मान लो लैप्रोटॉमी करनी हो या रुमेनोटॉमी करनी हो या सी सेक्शन करना हो या हर्निया, है ना, ऐसे कुछ केसेस हो जाएं तो ये किया जाता है। आ, इसी ईयर ये क्वेश्चन आया हुआ था जिसमें आपको ये बताना था कि प्रॉक्सिमल या, अ, डिस्टल है, इसका लोकेशन क्या है। तो अगर आपको ये पता ही नहीं है कि दोनों सेम है तो फिर आप लोकेशन कैसे चूज़ कर पाएंगे।
Next is lumbosacral region में next is epidural. Epidural nerve block same इसमें भी है on the basis of dose, ये भी दो टाइप का होता है। नंबर वन इज क्रेनियल या एंटीरियर, या इसी को हाई एपिड्यूरल भी बोलते हैं। इसमें क्या करते हैं, thirty to sixty M L दो परसेंट लिग्नोकेन एस फाइव और कॉक्सीजियल वन या कॉक्सीजियल वन और कॉक्सीजियल टू, इन दोनों के बीच, अ, इंसर्ट कर देते हैं, प्लेस कर देते हैं दो परसेंट लिग्नोकेन तीस से साठ एम एल। टेल को ऐसे ऐसे करके मूव करना है, जहाँ से टेल मूव करता है वहीं सैक्रम और कॉक्सिक्स, अ, कॉक्सिक्स का स्टार्ट होता है, वहीं पे एस फाइव और, अ, स-, अ, कॉक्सीजियल वन या कॉक्सीजियल वन और कॉक्सीजियल टू के बीच में इसको प्लेस करना है। इंडिकेशन इसके क्या-क्या होंगे? Indication is castration, vasectomy, enterotomy, gastrotomy, cysto plus urethrotomy, nephrotomy, mammotomy, या फिर कोई भी अफेक्शन ऑफ पेनिस। इन सब में क्रेनियल या हाई एपिड्यूरल को यूज किया जाएगा। याद रखना है site is same for anterior या हाई डोज या हाई या क्रेनियल एपिड्यूरल, ठीक है। और सेम साइट रहेगा किसके लिए भी, कॉडल या लो डोज, ठीक है। तो दोनों के लिए सेम रहेगा, तो ओनली डिफरेंस क्या होता है, only difference is the dose. Dose के कारण ही कोई एंटीरियर है, कोई पोस्टीरियर है, या कोई हाई डोज है, या कोई लो डोज है, या कोई क्रेनियल या कॉडल है, ठीक है। दूसरा देख लेते हैं जो कॉडल है या पोस्टीरियर बोलते हैं या लो एपिड्यूरल है।
लो एपिड्यूरल या पोस्टीरियर में क्या करते हैं, ज़्यादातर मोस्ट कॉमनली यही यूज होता है, मोस्ट कॉमनली यूज होता है। इसमें दस एम एल सेम दो परसेंट लिग्नोकेन दिया जाता है। इसमें जो इंडिकेशंस हैं वो है प्रोलैप्स, यूट्रस का हो जाए या वजाइना को हो जाए, है ना, इसका, या टेल एम्पुटेशन जब करना हो तो टेल एम्पुटेशन भी इसका इंडिकेशन है, या कोई भी नॉट ओनली एम्पुटेशन, कोई भी ऐस बेटर होगा ऐसे लिख दें कि अफेक्शंस ऑफ टेल, है ना, तो अफेक्शंस ऑफ टेल हो जाए, आ, या फिर अफेक्शंस ऑफ टेल के अलावा एनस हो जाए या वल्वा या वजाइना या पेरिनियम, है ना, इन सब के किसी भी अफेक्शंस के लिए मोस्ट कॉमनली यूज्ड है। टेन याद बस यही रखना है कि इसमें टेन एम एल यूज़ करते हैं और इसमें thirty to sixty M L use करते हैं। ये कॉडल है, वो क्रेनियल है, ठीक है। अब कुछ इसी में हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं कि हॉर्सेज में क्या होगा। तो हॉर्सेज के लिए याद रखना है कि जो, अ, साइट है, साइट फिक्स है, वो है कॉक्सीजियल वन और कॉक्सीजियल टू के बीच में। यहाँ सैक्रम और कॉक्सीजियल की बात नहीं करते हैं, ठीक है, तो ये याद रखना है। अ, इसका रीज़न क्या होता है कि जो एस फाइव होता है और सी, सी ओ वन है ना, कॉकिक्स का जो वन है, अ, ये दोनों फ्यूज्ड होते हैं इसमें, इसलिए साइट हमेशा ही ये होता है, मतलब सैक्रम और कॉक्सीजियल वर्टिब्रा है जो वो फ्यूज्ड होता है। अब अगर बात कर लें, अ, शीप की या गोट की, है ना, तो इनमें ऐसा नहीं है सैक्रम और कॉक्सीजियल या इंटरकॉक्सीजियल सेम है, बिल्कुल जैसा अभी जस्ट देखा हमने कैटल के लिए, तो बिल्कुल सेम है। एस फाइव और सी ओ वन इनमें भी दे सकते हैं, या सी ओ वन और सी ओ टू इनमें भी दिया जा सकता है, ठीक है। एक अलग है बफलो, बफलो का अलग से ध्यान रखना है कि इसमें हमेशा ही एस फाइव और कॉक्सीजियल वन के बीच में देते हैं, मतलब इनमें, इसमें इंपॉर्टेंट है याद रखना है कि do not give inter, uh, coccygeal, क्यों नहीं देना है, क्योंकि इसमें जो सैक्रल रीज होता है ये मोर इंक्लाइंड होता है फॉरवर्ड की तरफ, इज मोर इंक्लाइंड फॉरवर्ड, ये याद रखना है। बफलो में सी ओ वन और सी ओ टू नहीं दिया जाता, इंटरकॉक्सीजियल नहीं दिया जाता, ठीक है। अब बात कर लेते हैं छोटे में, डॉग, कैट या पिग में, तो ये आपके क्लिनिक में आता होगा अक्सर कि एपिड्यूरल, अ, कोई भी जो साइट है वो क्या है, तो वो है लंबोसैक्रल। ये लंबोसैक्रल साइट होता है। जैसे ही लास्ट लंबर को टच करेंगे वहाँ पे जो डिप्रेशन बढ़िया बनता है वहीं पे एपिड्यूरल एनेस्थीसिया का यूज़ किया जाता है। तो ये याद रखना है कि ये साइट इनमें है, ठीक है। ये हो गया लंबोसैक्रल रीजन के नौ ब्लॉक्स। अब बात करते हैं पेरिनियल रीजन के। पेरिनियल रीजन में फर्स्ट इज पुडेंडल। बस इसमें ये याद करेंगे कि क्यों होता है, तो इसमें पुडेंडल होता है surgical affection of, for the surgical affection of penis. दूसरी बात करें ब्रैकियल प्लेक्सस, तो ये होता है सर्जिकल अफेक्शन ऑफ या surgical affection below elbow joint. अब ये पेरिनियल रीजन यहाँ ख़त्म है, ये ब्रैकियल प्लेक्सस की बात कर रहे थे। दूसरी बात करें अगर रेडियल की, रेडियल नर्व ब्लॉक क्यों किया जाएगा, तो रेडियल नर्व ब्लॉक जब, अ, फ्रैक्चर हो जाता है elbow joint, fracture below elbow joint, या फिर डिसलोकेशन हो जाए एल्बो जॉइंट से नीचे, तो इस केस में रेडियल नर्व ब्लॉक किया जाएगा। सिमिलरली अगर अल्नर की बात करें तो अल्नर नर्व ब्लॉक कोई भी any affections of volar aspect of lower leg and carpal, कोई भी कार्पल का अफेक्शन हो जाए, लोअर, अ, लेग का अफेक्शन हो जाए, तो ऐसे केसेस में, अ, अल्नर नर्व ब्लॉक करते हैं। दूसरे नर्व ब्लॉक की बात कर लें तो मीडियन, मीडियन नर्व ब्लॉक कब करेंगे? फॉर मीडियन न्यूरेक्टोमी, जैसे कि लाइक टीनोटोमी, ठीक है। ऐसे ही और भी हैं, मस्क्यूलो क्यूटेनियस नर्व ब्लॉक कब करेंगे, तो कोई भी कार्पस का होगा तब, तो वो, अ, ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर बात करें एक स्पेशल की, वो है पेरोनियल एंड टीबियल। ये कब करते हैं? तो फॉर द कोई अफेक्शन होगा तब तो करते ही हैं, लेकिन इसके अलावा करते हैं, इसलिए इम्पोर्टेंट है for the diagnosis of lameness. इसके डायग्नोसिस के लिए भी पेरोनियल और टीबियल करते हैं, ठीक है। अगर क्वेश्चन आ जाए ऐसा कि, अ, for the examination of penis कौन सा नर्व ब्लॉक करेंगे, तो एक तो हमें याद ही है कि पुडेंडल है, इसके अलावा दूसरा है हीमोरॉइडल, ये याद रखना है, ठीक है। जो इस्चियोरेक्टल फोसा होता है ना, उसके थ्रू ये किया जाता है, तो ये भी लिख सकते हैं कि through it is done through ischiorectal fossa, ठीक है। अगर बात करते हैं, अ, इसमें आगे बढ़ते हुए कि दो परसेंट लिग्नोकेन, तो ये हमेशा याद रखना है कि दो परसेंट लिग्नोकेन जो होता है ये इन्फिल्ट्रेशन में यूज़ किया जाता है। चार परसेंट की बात करें अगर कोई कि चार परसेंट कब यूज़ होता है, तो फॉर ऑप्थेल्मिक। अगर दस परसेंट लिग्नोकेन की बात करें कि दस परसेंट, तो for skin and mucous membrane, ठीक है। एक अलग टाइप का ब्लॉक है, वो है फील्ड ब्लॉक। फील्ड ब्लॉक किसके लिए जो होता है, तो it is done for rumenotomy, C section. इसमें कर क्या रहे हैं हम लोग कि इन्वर्टेड एल शेप्ड या एल शेप्ड या टी शेप्ड है ना, इस टाइप से, अ, ब्लॉक किया जाता है। नर्व ब्लॉक का ये शेप है, ठीक है। रिंग ब्लॉक, रिंग ब्लॉक कब किया जाता है, तो फॉर टीट्स एंड डिजिट्स।
उसके लिए रिंग ब्लॉक किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, है ना, कि पूछा जाएगा कि टीट के अफेक्शन के लिए कौन सा ब्लॉक, किस टाइप का ब्लॉक होगा, ठीक है। सिमिलरली अगर बात करें कोई कि लीनियर ब्लॉक कब करेंगे, तो कोई भी नर्व सप्लाई अगर एक ही डायरेक्शन में होगी तो लीनियर ब्लॉक हो जाएगा। तो बस इसमें कुछ याद नहीं रखना, बस if, when nerve supply is in only one direction, ठीक है। फिर एक दिन और पहले भी बात कर रहे थे हम लोग कि एक आई वी आर ए होता है, वो क्या होता है कि इंट्रावेनस, अ, जो लोकल एनेस्थीसिया होता है, इंट्रावेनस लोकल एनेस्थीसिया, ये किसके लिए यूज होगा, तो ये लोअर लिम्ब सर्जरी। पहले भी बात किया हमने कि कैसे इसमें को, अ, बांध देते हैं बहुत ज़ोर से, है ना, ताकि सिस्टेमिक में नहीं जाए। उसको एक बार प्रीवियस लेक्चर से देख लीजिएगा, ठीक। Coming to the colour code of gas cylinders in India, है ना, आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे यूएस वाले आ जाएंगे, तो उससे कंफ्यूज नहीं होना है। ऑक्सीजन का कैसा होता है, white, CO two grey, nitrogen is black, helium brown, argon dark green, uh, nitrous oxide blue, और एसिटाइलिन की बात करें तो वो मैरून होता है, उसकी उतनी ज़रूरत नहीं है, पर लिख लीजिए माने तो acetylene maroon. Nitrous oxide important है, ऑक्सीजन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक छोटा सा टर्म है वो है M A C. M A C क्या होता है, तो ये होता है मिनिमम एल्वियोलर कंसंट्रेशन। तो ये होता क्या है कि it is a minimum concentration of inhalant gaseous या inhalant anaesthesia anaesthetic agent required in alveoli to produce unresponsiveness in skin incision in 50% of the patients. ये डिफिनीशन आता रहता है अगर आप सब्जेक्टिव पेपर देते हैं, लेकिन फिर भी ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रहना चाहिए। एक दूसरा सब टॉपिक होता है कि 4 point nerve block in four limb surgery. Four limb surgery में इसका ध्यान रखना जरूरी है। सबसे पहला होता है डोर्सल मेटाकार्पल नर्व, दूसरा is medial palmar nerve, third is dorsal branch of ulnar nerve and fourth one is palmar branch of ulnar nerve. ये याद रखना है। This is a 4 point nerve block in four limb surgery. तो ये यहाँ पे सारा नर्व ब्लॉक हमने डिस्कस कर लिया है, इसके अलावा ऐसा कुछ बचा नहीं है इसमें। अब एनेस्थीसिया में आगे बढ़ते हैं, प्री एनेस्थेटिक्स की बात करते हैं। प्री एनेस्थेटिक्स में सबसे नंबर 1 इज एंटीकोलिनर्जिक्स। एंटीकोलिनर्जिक्स में इंपॉर्टेंट है एट्रोपिन, ठीक है, और सेकेंड इज ग्लाइकोपायरोलेट। ये दो हैं, इन दोनों को देख लेना है। जो एट्रोपिन होता है ये ब्लॉक करता है एसिटाइलकोलिन, ठीक है, डिक्रीज सिक्रीशन, जो कि इसका काम ही एंटीकोलिनर्जिक का, तो ये डिक्रीज कर देगा सारे secretions in body, dry mouth condition कर देगा। आइज की बात करें तो मिड्रियासिस, हार्ट की बात करें तो टैकीकार्डिया। इंपॉर्टेंट रहे, याद रहे, it is contraindicated in fever, fever में इसको यूज़ नहीं करना है। डोज की बात करें तो डोज 0.02 से 0.04, हम लोग 0.04 पे ही देते हैं, ठीक है। ये प्री एनेस्थेटिक डोज है, ये याद रखना। ग्लाइकोपायरोलेट की बात करें तो ऐसा कोई खास नो सेंट्रल इफेक्ट, कोई खास सेंट्रल इफेक्ट नहीं होता, इसीलिए ये ज़्यादा सेफर हो जाता है और इसको लोग यूज़ करते हैं। अगर बात करें तो ये मोस्टली यूज़ होता है ऑक्यूलर पर्पस के लिए, ऑक्यूलर डिजीजेज में ज़्यादा यूज होता है। और पोटेंसी की बात करें तो it is five times more potent than atropine. Potency इसकी ज़्यादा है तो ऑफ कोर्स डोज कम हो जाएगी, तो dose zero point zero one M G पर के जी बॉडी वेट, ये याद रखना, ये भी एम जी पर के जी बॉडी वेट, ठीक है। Next is second is tranquillisers. Tranquillisers में जो हमें याद रखना है वो एसिप्रोमाजिन, जो कि जनरली यूज्ड इन हॉर्सेस, ये याद रखना, जनरली यूज्ड इन हॉर्सेस। जो इम्पोर्टेंट है अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से या क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से वो है डायज़ेपाम। ये भी पूछा जाता है ना एसिप्रोमाजिन किन में यूज़ होता है, तो इसलिए एक लाइन बस उतना ही काफ़ी है। डायज़ेपाम का फर्स्ट ही चीज़ याद रखना है कि ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है इन ग्लूकोमा, ग्लूकोमा में कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। और डायज़ेपाम कभी-कभी, अ, ज़्यादा अफेक्ट कर जाएगा तो हो सकता है बहुत ज़्यादा डिप्रेशन हो जाए, तो इसलिए इसका एंटागोनिस्ट ये बहुत पूछा जाता है, बहुत पूछा हुआ क्वेश्चन है बार-बार कि एंटागोनिस्ट कौन है डायज़ेपाम का, है ना, इट इज़ फ्लूनाजेनिल, ये याद रखना। किस पे काम करता है डायज़ेपाम? तो गाबा ए रिसेप्टर्स, ये याद रखना, ठीक है। इसके अलावा अगर तीसरे की बात करें तो ट्राई फ्लूप्रोमाजिन, एसिप्रोमाजिन के ही ग्रुप का है। अ, ड्रग सेक्विल नाम से आता है, कहीं सुना होगा मे बी आपने, है ना, सेक्विल नाम से आता है। ट्राईफ्लूप्रोमाजिन एच सी एल होता है इसमें। अ, दूसरे की बात करें तो है क्लोरप्रोमाजिन, और ये, अ, लार्गैक्टिल ट्रेड नेम से आता है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है याद रखने की, बस याद रखना है ये जो क्लोरप्रोमाजिन है ये not used in horses. Acepromazine use हो रहा था पर क्लोरप्रोमाजिन यूज नहीं होता है। अगला ग्रुप है सेडेटिव्स का।
सेडेटिव्स जो हैं ये अल्फा टू एगोनिस्ट है, मतलब अल्फा टू एड्रीनर्जिक एगोनिस्ट है ना। सबसे पहला जाइलाजिन। जाइलाजिन के बारे में आपको याद रखना है कि ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड है कब, प्रेगनेंसी में। प्रेगनेंसी में कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। क्यों है? क्योंकि ये ब्रेडिकार्डिया करता है, ब्रेडिकार्डिया, ठीक है। और अगर इसके एंटीडोट की बात करें तो एंटीडोट इज योहिम्बिन या एटिपामिजोल, ये याद रखना, ठीक है। अ, दूसरा सीडेटिव की बात करें तो दैट इज मेडेटोमिडिन, और ये जनरली यूज होता है हॉर्सेस में, जनरली यूज्ड इन हॉर्सेस, और ये मोर पोटेंट है देन जाइलाजिन, ठीक है। अगले, अ, सेडेटिव्स के बाद आगे की बात करें तो इट इज़ ओपियोइड्स। ओपियोइड्स का एग्जाम्पल याद रखना है। फर्स्ट इज मॉर्फिन। मॉर्फिन के दो काम हैं, एक है एनाल्जेसिया, तो ये एनाल्जेसिक भी है और सीडेशन भी करता है। याद रखना है, या आपको पहले भी पता होगा कि ये क्या होता है, कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है किसमें, कैट्स में। कैट्स को नहीं देता, नहीं तो अदरवाइज कैट्स को हो जाएगा मेनिया, पागल हो जाते हैं लोग, है ना। तो मैनियक बिहेवियर हो जाता है, maniac behaviour is seen in if it is, uh, introduced in cats. दूसरी बात करें तो पैथिडिन, ये जो पैथिडिन है ये it is used in colic. जब हॉर्सेस में कॉलिक होता है ना तो उसके ट्रीटमेंट में इसको यूज़ किया जाता है ताकि ये जो पेन का रिडक्शन है उसको रिड्यूस कर सके। अनदर इज ब्यूटोरफेनॉल, ये बहुत कॉमनली यूज्ड है ड्रग में और बहुत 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 कॉमन है, आप अपने क्लिनिक्स में रेगुलरली इसको देख रहे होंगे, अ, ब्यूटरफेनॉल यूज़ होता है। तो it is use for the reduction of pain, specially in the cancer patient.
कैंसर पेशेंट हो जाए या बोन फ्रैक्चर हो जाए ना, ऐसे केसेस में आपको बैंडेजिंग करनी है किसी डॉग की, तो इस टाइप से ब्यूटरफेनॉल दिया जाता है। अनदर इज ब्यूप्रिनॉर्फिन, ठीक है, तो ब्यूप्रिनॉर्फिन भी कैंसर पेशेंट्स में देते हैं। और यहाँ पे ये एक चीज़ और याद रखना है कि, अ, फॉर रिडक्शन ऑफ पेन, और ये पेन विसरल में भी काम आता है, तो ये याद रखना है। इसको मोस्टली कैंसर पेशेंट के लिए इसको याद कर लीजिए। और विसरल पेन बहुत इंपॉर्टेंट है ना, उसके लिए भी ये ब्यूटरफेनॉल यूज होता है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस ग्रुप का, जहाँ से क्वेश्चन आते हैं, ये है फेंटानिल। ये फेंटानिल के बारे में ये छोटा सा पॉइंट है, लेकिन ये भी इतना ही इंपॉर्टेंट है कि 50 से 100 टाइम्स मोर पोटेंट देन मॉर्फिन। ये इंपॉर्टेंट है कि 50 से 100 गुना ज़्यादा पोटेंट होता है मॉर्फिन से। तो मॉर्फिन का जो काम है वही काम इसका भी है कि पोस्ट ऑपरेटिव जो पेन होगा उसके रिडक्शन के लिए इसको यूज़ किया जाता है। और सीडेटिव्स की बात करें तो एक और होता है टर्म है एक, वो है न्यूरा, न्यूरोलेप्ट एनाल्जेसिया। न्यूरालेप्ट एनाल्जेसिया क्या होता है कि इसमें एक तो नारकोटिक एनाल्जेसिक होना चाहिए और एक ट्रैंक्विलाइजर होना चाहिए कोई। अगर ये दोनों मिक्स कर दिया जाए तो इस टाइप के कॉम्बिनेशन को बोलते हैं न्यूरालेप्ट एनाल्जेसिया। मैं आपको बताता हूँ सब, इसका एग्जांपल है इनोवार वेट, ये एक ट्रेड नेम है इनोवार वेट, ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। इसमें क्या होता है, इसमें फेंटानिल और ड्रोपेरिडोल का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। अब ये फेंटानिल और ड्रोपेरिडोल का जो कॉम्बिनेशन है, ये फेंटानिल अभी जस्ट हमने पढ़ा कि ये नारकोटिक है एनाल्जेसिक, मतलब ओपियोइड एनाल्जेसिक, नारकोटिक एनाल्जेसिक है, और ड्रोपेरिडोल एक ट्रैंक्विलाइजर है। इसके अलावा इसमें इंपॉर्टेंट है कि एक एम एल में ये होता है पॉइंट फोर कंसंट्रेशन की बात करें point four M G per M L और ये होता है twenty M G per M L. तो मतलब रेशियो भी इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि फेंटानिल कितना और ड्रोपेरिडोल कितना, तो ये one is to fifty ratio में रहता है, ये भी याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इनोवारवेट ट्रेड नेम है वो। दूसरा ये भी इंपॉर्टेंट है बहुत, इमोबिलोन एल ए, ठीक है। ये इमोबिलोन में क्या है, तो इसमें है इटोरफिन और है एसिप्रोमाजिन, जो वाइल्ड लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज होता है। ये एल ए बोले तो लॉन्ग एक्टिंग, ऐसे ही एक और होगा इमोबिलोन एस ए शॉर्ट वाला, है ना। तो इसमें भी हम याद कर लेते हैं कि जो इटोरफिन होता है वो होता है two point four five gram, four five milligram M G per M L, और जो ये होता है ten M G per M L, ठीक है। एक और है आ, वो है इमोबिलोन एस ए, ये सब ट्रेड नेम है। इसमें होता है इटोरफिन प्लस मिथोट्राइमप्राजिन, ये भी सेम है दस एम जी पर एम एल, और ये है zero point zero seven M G per M L. आपको इतना यही याद रखना है, बस आपको याद रखना है इमोबिलोन एस ए क्या होता है, ये भी न्यूरालेप्ट है, ये भी न्यूरालेप्ट है, ये वाइल्ड एनिमल्स में यूज किया जाता है। इटोरफिन आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो अभी हम लोग एक बार फिर से डिस्कस कर लेंगे। और इनोवार वेट क्या होता है, तो ये फेंटानिल और ड्रोपेरिडोल का कॉम्बिनेशन है, और ये रेशियो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये तो यहाँ तक की बात हो गई, प्री एनेस्थेसिया की सारी बात हो गई। अब जनरल एनेस्थेटिक एजेंट की बात करते हैं। सबसे पहला है बारबिटूरेट। बारबिटूरेट्स का आपको एक छोटा सा वो होगा क्लासिफिकेशन, तो उसको आप देख लीजिएगा। बारबिटूरेट्स के बारे में क्या होता है कि ये जो होता है इनके प-, इसके पास इनका एक्शन जो होता है वो ग्लूकोज इफेक्ट, एक पेकुलियर साइन है इनका। ये ग्लूकोज इफेक्ट में क्या करते हैं कि ये इनहिबिट कर देते हैं जो ग्लूट, ग्लूट वन है इसको ये इनहिबिट कर देते हैं और इसके कारण जो ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट है, ठीक है, across the blood brain barrier, ये क्या हो जाता है, हैम्पर हो जाता है या ये इनहिबिट हो जाता है। अब ब्लड ब्रेन बैरियर में भी नहीं जा पा रहा है, ह्यूमन आरबीसी में भी नहीं जा पा रहा है, तो ये ह्यूमन आरबीसी को भी अफेक्ट करता है, ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस नहीं कर पाता, या कल्चर्ड मैमेलियन सेल अगर है तो उसका भी यही हाल है। बस ये याद रखना है कि ये ग्लूकोज इफेक्ट जो है ये नहीं काम करता है या एब्सेंट होता है rat and mice. Rat and mice में काम नहीं करता, बाकी सब में काम करता है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात करें वो ये है कि सोडियम थायोपेंटल है, आपने पढ़ा होगा कहीं कि ये जो है अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग वाले में आता है सोडियम थायोपेंटल। तो ये हमेशा ऑलवेज आईवी ही यूज़ होता है। क्यों यूज़ होता है? क्योंकि इसके कारण सीवियर टिश्यू नेक्रोसिस होता है। अगर ये गलती से टिश्यू में चला जाएगा ना, आईएम दे दें या सबकट दे दें तो टिश्यू में चला जाएगा तो सीवियर टिश्यू नेक्रोसिस हो जाता है और इस कंडीशन को बोलते हैं बार्बिचुरेट स्लफिंग। टिश्यू गल के अपने आप गिरने लगेगा या सड़ के गिरने लगेगा, इस टाइप की चीज़ें होने लग जाती हैं। ठीक है, तो अगर ये वेन में जाना चाहिए और वेन के अलावा कहीं भी इधर चला गया तो ये स्लफिंग हो जाएगा इस पूरे इलाके का। ठीक है, इसके अलावा छोटा मोटा पॉइंट और है, वो है एक एल्थेसिन। एल्थेसिन क्या है? तो ये जो जनरल एनेस्थीसिया है एल्थेसिन, ये है अल्फा जेलोन और अल्फा डेलोन एसीटेट। ये मेनली याद रखना है कि ये it is used mainly in pigs. Pigs के जनरल एनेस्थीसिया के लिए ये यूज़ किया जाता है। अगला बात करें तो प्रोपोफोल।
प्रोपोफोल बहुत जल्दी रैपिड रिकवरी है इसमें, तो अगर मान लीजिए कुछ इलेक्ट्रोकॉटरी से छोटा मोटा ट्यूमर हटाना है या फिर बहुत छोटा ड्यूरेशन के लिए सर्जरी है, तो ऐसे केसेस में इसको यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि एक ही बार देंगे, थोड़ा देर के लिए सोएगा, तुरंत रैपिड रिकवरी हो जाएगा। घाटा क्या है इसमें कि इसमें एनाल्जेसिया नहीं है, एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी इसमें नहीं होता है, ये लैक करता है एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी। अब इसका कलर कैसा होता है, ये लैब में देखा होगा या अपने ओटी में देखा होगा कि कलर इज वाइट, इसका कलर वाइट होता है, ठीक है। क्यों होता है ये कलर वाइट? क्योंकि जो इसके प्रिजर्वेटिव्स हैं उसमें यूज होता है soybean oil plus egg lecithin plus glycerol. ये याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा ऐसा कौन सा जनरल एनेस्थीसिया है जिसके प्रिजर्वेटिव्स में सोयाबीन ऑयल है, है ना। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है पहले भी। प्रोपोफॉल जो है इसको स्टोर करते हैं एट दो से आठ डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब इसी का कॉम्बिनेशन बना देते हैं, इसको बोलते हैं कीटोफोल। कीटोफोल में क्या होता है, कीटामिन प्लस प्रोपोफोल, ठीक है। अब ये जो कीटामिन और प्रोपोफोल है ये it is used as T I V A, T Y, ये क्या होता है, टोटल इंट्रावेनस एनेस्थीसिया। मतलब सिर्फ ये भी दे देते हैं ना तो भी एनेस्थीसिया मेंटेन हो जाता है। तो ये टीवा के जैसे यूज होगा किसमें, शीप में, ये याद रखना कीटोफोल। अगला इंपॉर्टेंट है, it is dissociative, general anaesthesia में डिसोसिएटिव एनेस्थेटिक्स। ये डिसोसिएटिव एनेस्थेटिक्स में सारे एग्जाम्पल हमें याद रखना है। एक is, one is phenyl cyclidine, cyclidine, ठीक है, फिनाइल साइक्लिडिन हाइड्रोक्लोराइड एच सी एल, ठीक है। ये पहला डिस्कवर्ड डिसोसिएटिव एनेस्थीसिया, ठीक है। दूसरा है कीटामिन और एक है टीलेटामिन, ठीक है। तो ये याद रखना है, ये दोनों जो होते हैं ये N M D A receptors, मतलब ये तीनों की बात कर रहे हैं ना कि मतलब ये डिसोसिएटिव होते हैं, ये N M D A receptors पे एक्ट करते हैं, ठीक है। और इन लोगों को यूज़ नहीं करना है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होते हैं डिसोसिएटिव एनेस्थेसिया कब? जब एपिलेप्सी हो या ऑक्यूलर या हेड की सर्जरी अगर हो तो इनको अवॉइड करते हैं। एक ऐसा ही कॉम्बिनेशन बना लिया इन्होंने, जोलेटिल करके आता है, विरबैक का है, या एक और है टेलाजोल, ये सब ट्रेड नेम है। इसमें क्या होता है, टिलेटामाइन प्लस जोलाजिपाम, एक सेडेटिव है एक डिसोसिएटिव है, वन इज टू वन के रेशियो में ये मिक्सचर मिलता है मार्केट में। ठीक है, अगला is stage of anaesthesia. Stages, stages of anaesthesia की बात करते हैं। सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेशन होगा, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एनेस्थीसिया। जैसे एडमिनिस्ट्रेशन होगा उसके बाद क्या होगा, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस। ये जो एडमिनिस्ट्रेशन से लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस है ना, इसी के बीच में आया है स्टेज वन। और इसमें होता क्या है, ए, ए, इसको बोलते हैं स्टेज ऑफ वॉलंटरी एक्साइटमेंट। ये स्टेज वन है। लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस के बाद क्या होगा, ऑनसेट ऑफ रेगुलर रेस्पिरेशन। जो ज़्यादा एक्साइटमेंट था वहाँ से अब रेगुलर पे आ चुका है, इसको बोलते हैं स्टेज टू। और ये होता है स्टेज ऑफ इनवॉलंटरी एक्साइटमेंट। अब यहाँ से क्या होगा, रेगुलर रेस्पिरेशन स्टार्ट हो चुका है। अब आईबॉल का जो मूवमेंट होगा इसको रिस्ट्रिक्शन मिल जाएगा, अब ये रुक जाएगा, तो रेस्ट्रिक्शन ऑफ आईबॉल मूवमेंट। ठीक है, ये जो रेस्ट्रिक्शन ऑफ आईबॉल मूवमेंट है ये है स्टेज थ्री। स्टेज थ्री का प्लेन वन। ये इंपॉर्टेंट है कि सारे माइनर सर्जरीज यहाँ हो जाएँगे या इंट्रा एब्डोमिनल सर्जरीज जो होती हैं यहीं इसी स्टेज में परफॉर्म किए जाएँगे। ठीक है, ये प्लेन वन है। अब ये जो आई बॉल का मूवमेंट है रेस्ट्रिक्ट होने के बाद अगला स्टेज कहाँ पे पहुँचेगा, तो पैरालिसिस ऑफ रेस्पिरेटरी मसल्स except diaphragm. Diaphragm छोड़ के बाकी रेस्पिरेटरी मसल्स में पैरालिसिस हो जाएगी। ये जो चीज़ है, ये चीज़ है, आ, प्लेन 2, ये जो प्लेन 1 था ये स्टेज 3 का ही प्लेन 2 है। इसमें all surgeries except intra abdominal, intra abdominal के अलावा सारा, मतलब ये स्टेज कौन सा था, ये 3 है, 3 का प्लेन 2 है, ठीक है। अगला स्टेज है कि अब पैरालिसिस है ऑफ रेस्पिरेटरी मसल्स, ठीक है। अब इसमें याद रखना है कि वहाँ तक जो था, अ, एक्स, अ, एक्सपेक्ट, अ, एक्सेप्ट डायफ्राम था, अब जो है ऑल मसल्स हो जाएगी, पैरालिसिस ऑफ सारे मसल्स है ना। और ये जो चीज़ आ रही है यही है स्टेज, अरे रेड कहाँ गया, ये है स्टेज 4, इसी को बोलते हैं, अ, स्टेज ऑफ मेडुलरी पैरालिसिस। इसका पेकुलियर साइन है, बहुत पेकुलियर साइन है, वो है फिश आई अपीयरेंस। ये याद रखना है कि फिश आई अपीयरेंस स्टेज 4 का बहुत पेकुलियर साइन है, मेडुलरी पैरालिसिस का साइन है, ठीक है। ठीक है, नेक्स्ट की बात करते हैं। अगला इनहेलेंट एनेस्थेटिक्स। इनहेलेंट एनेस्थेटिक्स में कुछ खास हमें नहीं पढ़ना है, बस एक एक लाइन देख लेते हैं सबके बारे में। फर्स्ट इज हेलोथेन। जो हेलोथेन है मोस्ट कॉमनली है किसमें, रूमिनेंट्स में। नाइट्रस ऑक्साइड है, इसका मैक वैल्यू बहुत ज़्यादा होता है, करीब करीब 105% के आसपास है, तो इसीलिए ये लीस्ट पोटेंट है, ठीक है। और गैस्ट्रा, अ, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल की बात करें तो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सर्जरीज में ये यूज़ ही नहीं होता। क्यों? क्योंकि ब्लोट कर देगा ये, है ना, ये ब्लोट कर देता है, इसलिए यूज़ नहीं होता। अगला इम्पॉर्टेंट है जो थोड़ा, वो है मिथॉक्सी मिथॉक्सीफ्लोरेन। ये इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये मोस्ट पोटेंट है। मोस्ट पोटेंट है मतलब इसका मैक वैल्यू क्या है, सबसे कम है, लीस्ट है, ठीक है। ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड है in close system. Close system में आ, वो जो सर्किट होता है, सर्किट को एक लाइन देख लेंगे बाद में हम लोग कि क्या होता है क्लोज सिस्टम क्या होता है, तो उस समय ये आइडिया लग जाएगा हमें कि क्लोज सिस्टम होता क्या है, ठीक है। अब मैक लीस्ट बोल दें या फिर ऐसा बोल दें कि maximum blood gas partition coefficient होता है इसका, ठीक है। तो इसीलिए इसको ओपन या सेमी ओपन इनमें सर्किट्स में यूज़ किया जाता है, ठीक है। अनदर इज आइसोफ्लुरेन। आइसोफ्लुरेन कब यूज़ होता है? तो neuro surgeries. Another is enflurane. तो एनफ्लुरेन के बारे में याद रखना है कि ये भी कॉन्ट्राइंडिकेटेड है एपिलेप्सी। ऐसे पढ़ने के लिए तो दुनिया भर की चीज़ें हैं, पर आ, सब कुछ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं तो सेवोफ्लूरेन। सेवोफ्लूरेन भी क्लोज सर्किट अगर है तो इसमें कॉन्ट्राइंडिकेटेड है, क्लोज सर्किट में इसको यूज़ नहीं करना है, ठीक है। Desflurane, desflurane is more potent than methoxyflurane, इतना याद रखना है, इसके अलावा कुछ खास इसमें ज़रूरत नहीं है, सबके बारे में याद करना। सर्किट की बात आई थी थोड़ी सी, बस सर्किट के नाम जान लेते हैं कि क्या-क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं। तो एक है सेमी ओपन, तो semi open type with non rebreathing valve. दूसरा है semi open विद, अ, अगला है open, open type with non rebreathing valve. फिर है सेमी ओपन, इसमें रीब्रीदिंग प्लस नॉन रीब्रीदिंग दोनों है। फिर है सेमी क्लोज, सेमी क्लोज में पार्शियल रीब्रीदिंग है, ठीक है, और क्लोज्ड, क्लोज में फुल रीब्रीदिंग है। बस इतना याद रखना है, ये पांच टाइप के सर्किट्स हैं। इसके अलावा अगर एग्जाम्पल की बात करें तो सेमी ओपन नॉन रीब्रीदिंग जो टाइप वन है, इसके कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे आयरेज, टीपी सिस्टम, मैगिल सर्किट, है ना, स्टीफन स्लेटर वाल्व। उतना डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं, उसको छोड़ सकते हैं। ओपन टाइप अगर देख लेते हैं थोड़ा सा कि ओपन टाइप में हम क्या यूज़ करते हैं, तो ओपन टाइप में मास्क है या टॉवेल है, इनको यूज़ किया जाता है, ठीक है। सेमी क्लोज में होता क्या है कि जो एक्सपायर्ड एयर है उसका कुछ पोर्शन ना, आ, एस्केप कर जाता है, कि जो सांस छोड़ रहा है उसका कुछ पोर्शन अगर एस्केप कर जाता है तो वह सेमी क्लोज। क्लोज में टू एंड फ्रो सिस्टम है, जो क्लोज सिस्टम है ये टू एंड फ्रो है, और ये सर्कल सिस्टम है, मतलब जो सांस लेगा वही चीज़ें ऐसे ऐसे रिपीट होती रहेंगी। और इसमें सोडा लाइम यूज होता है, सोडा लाइम इज यूज्ड। और ये सोडा लाइम, अ, का जो कलर है वो पिंक होता है नॉर्मली, और वो अगर वाइट हो जाएगा इसका मतलब वो यूज्ड हो चुका है और उसको चेंज करने की ज़रूरत है। तो क्लोज का इसलिए बात हमने कर लिया क्योंकि कुछ एनेस्थेटिक एजेंट है जो क्लोज में यूज़ नहीं करना है, ठीक है। इनसे क्वेश्चंस नहीं आते, आप बस exam point of view fourth year के हैं तो ठीक है, थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। Next is wild animal anaesthesia. Wild animal anaesthesia में जो फर्स्ट चीज़ है वो है हेलाब्रन मिक्सचर। हेलाब्रन मिक्सचर क्या होता है कि ये जाइलाजीन है और केटामिन, ये दोनों का मिक्सचर होता है। और ये जाइलाजीन नॉर्मल जो हमारे डॉग एंड कैट वाला है बीस एम जी पर एम एल वाला नहीं होता है, ये एक सौ पच्चीस एम जी पर एम एल जाइलाजीन और कीटामिन पचास वाला नहीं है, ये सौ एम जी पर एम एल वाला कीटामिन, इन दोनों का मिक्सचर होता है। और ये जनरली यूज फॉर ungulates. अगला एटॉर्फिन। एटॉर्फिन पता होगा कि ये एलिफेंट और राइनो इनके लिए ज़्यादा यूज़ होता है और ये फेलाइंस में नहीं यूज़ होता है, मतलब आप एटॉर्फिन यूज़ नहीं कर सकते लायन टाइगर इनमें, है ना। और अगर एटॉर्फिन का डोज ज़्यादा हो गया तो इसका एंटीडोट भी इम्पोर्टेंट है कि इसका एंटीडोट है नैलोर्फिन एंड डाइपिनॉर्फिन। स्पेलिंग चेक कर लीजिएगा, है ना, ठीक है। एक और इम्पोर्टेंट है वो है कारफेंटानिल। तो ये कारफेंटानिल जो है याद रखना है कि ये मोस्ट पोटेंट होता है, most potent anaesthesia for wild animals, ठीक है। और अगर एम्फीबियंस है या रेप्टाइल्स है तो उनके लिए होता है ट्राइकेन मिथेन सल्फो सल्फोनेट, ठीक है, ट्राइकेन मिथेन सल्फोनेट है, ये M S two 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 करके आता है, ठीक है। तो ये एम्फीबियंस एंड रेप्टाइल्स इनके लिए ये यूज़ होता है वाइल्ड एनिमल्स में, ठीक है। पिग्स की बात करें, वाइल्ड पिग्स, तो उनके लिए है एटोमिडेट और मेडेटोमिडेट, ये वाइल्ड पिग्स के लिए यूज़ होता है, ठीक है। एक और लास्ट इंपॉर्टेंट है वो है यूरेथेन। जो यूरेथेन है ये लैब एनिमल्स प्लस फिशेस इनमें यूज़ होने वाला एनेस्थेटिक एजेंट्स है। इसके अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको आप लिख लीजिए अलग से, सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। वो है एल्थेसिन। जो एल्थेसिन है ना, ओनली स्टीरॉयडल एनेस्थेटिक एजेंट, ठीक है। और एक डिजीज़ है कैटरेक्ट, तो कैटरेक्ट का जो केस अगर आता है तो इसमें जो ड्रग ऑफ चॉइस है, है ना, एनेस्थीसिया का, फॉर एनेस्थीसिया, मतलब ठीक नहीं होगा इससे ये, मतलब एनेस्थीसिया के लिए जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो है बुपिवेकेन और लिग्नोकेन दोनों one is to one ratio में मिक्स किए होते हैं और इसको यूज़ होता है। ऑर्थोपेडिक्स सिमिलरली अगर ऑर्थोपेडिक सर्जरी है तो ऑर्थोपेडिक सर्जरी के लिए आ, जो बुपीवेकेन है, अगर लोकल एनेस्थेटिक की बात करें तो बुपीवेकेन इज़ मोस्ट पोटेंट, ठीक है। दूसरा अनदर इम्पोर्टेंट पॉइंट की बात करें तो वो है पेंटाजोसिन। पेंटाजोसिन स्पेलिंग देख लीजिए, पेंटाजोसिन एसीटेट ये है, ये best post operative analgesic agent है या एनाल्जेसिया क्रिएट करता है या प्रोवाइड करता है। अगली बात करें जाइलाजिन, तो जाइलाजिन के बारे में एक दो चीज़ें रह गई हैं, वो ये है कि भाई ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है इन रूमिनेंट्स। रूमिनेंट्स में यूज़ नहीं करते हैं, करना भी है तो दस गुना कम डोज में यूज़ करते हैं, बहुत ही दस गुना कम से कम याद रखना है कि दस गुना कम। क्यों? क्योंकि ना ये रूमिनल स्टेसिस कर देता है, इट कॉजेज रूमिनल स्टेसिस, और उससे कारण क्या होगा, ब्लोट हो जाएगा, ये याद रखना। इसके अलावा जो जाइलाजीन है ये कूली ब्रीड जो होता है डॉग, डॉग का, इसमें ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। और कूली कैसा होता है तो ये ब्रैकिसिफेलिक, ब्रैकिसिफेलिक टाइप का ही ब्रीड होता है, उसमें ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। अगर एक लास्ट लाइन याद कर लें वो है एट्रोपिन। एट्रोपिन के बारे में कुछ बात कर लेते हैं कि एट्रोपिन कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है ग्लूकोमा और रूमिनेंट सर्जरी, इन दोनों में ही यूज़ नहीं किया जाता है। आपको वीडियो ठीक लग रहा है, यहाँ पे एनेस्थीसिया ख़त्म हो जाता है, वेटनरी एनेस्थीसिया। अब हम रीजनल की बात करेंगे और आ, अब समय जो है वो बिल्कुल ही पीक आ चुका है और समय बहुत कम है। अभी भी अगर कोई पढ़ना शुरू करता है तो यकीन मानिए अभी भी वो ढाई सौ नंबर ला सकता है सारा वीडियो लेक्चर्स ख़त्म होते होते। तो अभी से अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं, नोट्स नहीं बना रहे, तो अभी से भी नोट्स बना लें और पुराने जो नोट्स हैं वो ऑलरेडी ग्रुप पे दिए जा चुके हैं, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी है ग्रुप, उसको ज्वाइन करें और भी जो पुराने नोट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। वीडियो ठीक लग रहा है, आपको पसंद आ रहा है, कुछ फ़ायदा हो रहा है, कुछ पुराने क्वेश्चंस लग रहे हैं आपसे, तो आप इसको लाइक करें, है ना, लोगों को शेयर कर सकते हैं। लास्ट थर्टी डेज़ में भी अगर ये पढ़ा जाए तो चीज़ें काफ़ी हद तक सही हो जाएंगी। ठीक है, ऑल द बेस्ट।